नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel learning is earning by Prabhash पे। तो दोस्तों बात करेंगे आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडिकेटर के बारे में, जिसके बारे में देखिएगा आपको नहीं पता होता है। बेसिकली आप लॉसेस में तो बहुत पैसा लगा देते हो, लाइक कभी एक लाख का लॉस हो गया, पचास हज़ार का, बीस हज़ार का, तीस हज़ार का, चालीस हज़ार का, इतना लॉस हो जाता है। बट डजेंट मैटर, चूँकि सोचते हो चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कभी तो पैसा वापसी करेगा। But the thing is same time when you are doing losses, तो आप क्या करते हो, एक चीज़ नहीं करते हो, एक भी ख्याल नहीं लाते हो कि something to learn, something to invest in yourself. यानी कि कभी ख्याल नहीं आता कुछ लर्न करने के लिए कोई पैसा दिया जाए, कुछ समथिंग देखेगा ऐसा किया जाए जिससे हम दो बातें कोई नहीं जान सकें। तो जब ये भावना नहीं आती, इसीलिए देखिएगा आप अधूरा ज्ञान लेके लगातार लगातार लॉस करते रहते हो। बात किसी को पैसा देके ही देखिएगा सीखने की नहीं होती है, बात खुद यूट्यूब पे अपना टाइम देकर आप आप बहुत कुछ सीख सकते हो। बहुत सारे ट्रेडर हैं, अगर आप उनकी जर्नी सुनिए, उन्होंने यूट्यूब से, गूगल से सीखा है, उन्होंने किसी मेंटर से नहीं सीखा, केवल यूट्यूब, गूगल और कुछ सेमिनार्स, नथिंग एल्स। तो ऐसे में देखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। मैं आज आपको एक ऐसे इंडिकेटर के बारे में बताऊंगा जिसका यूटिलाइजेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये है तो बहुत कॉमन चीज, लेकिन ये आप यूज नहीं करते हो, इसलिए आपको देखिएगा ये काम समझ में नहीं आता है। तो जब आप demat अकाउंट में चार्ट देखते हो तो आपको केवल चार्ट दिखता है। इंडेक्स में क्या दिखता है, चार्ट दिखता है, कहाँ पे रेजिस्टेंस है, कहाँ से निफ्टी बैंक लौटा था, कहाँ से निफ्टी बैंक देखिएगा तेज हुआ था, ये देखने को मिलता है। बट आज मैं आपको बताऊंगा कि आपको गूगल क्या जाना है, गूगल पे जाना है, ट्रेडिंग व्यू पे। ट्रेडिंग व्यू पे आप जाएंगे और ट्रेडिंग व्यू पे जाके आप चार्ट के साथ क्या चीज एसेंशियल है, जैसे कहते नहीं है कि एक तरीके से इडली के साथ सांभर बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, बन के साथ मक्खन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो सेम चीज है कि जब आप चार्ट यूटिलाइजेशन कर रहे हैं, चार्ट यूटिलाइजेशन कर रहे हैं, तो वॉल्यूम एक ऐसी चीज है जो आपको पता होनी चाहिए, जो आपको नॉर्मल demat अकाउंट में देखने को नहीं मिलती। इसीलिए कभी कभार आप ट्रैप हो जाते हो, कभी कभार आप गलत टाइम पे एंट्री ले लेते हो, कभी कभार आप फ्रस्ट्रेट हो जाते हो, कभी कभार आप इमोशनलेस हो जाते हो। तो आपको करना क्या है, ट्रेडिंग व्यू पे जाना है, कैंडल्स में देखिएगा कैंडल लगानी है, इंडिकेटर पे जाना है, इस इंडिकेटर पे जाना है। इंडिकेटर पे जैसे ही जाएंगे तो आपको वॉल्यूम, वॉल्यूम वहां पे देखिएगा एक इंडिकेटर देखने को मिलेगा, वॉल्यूम पे क्लिक करना है। अब वॉल्यूम पे जब आप क्लिक कर देंगे तो आपको देखिएगा अब यहाँ चार्ट के साथ क्या देखने लगा, को मिलने लगा, ये आपको देखने को मिलने लगा वॉल्यूम। अब वॉल्यूम आपके काम कैसे आता है, when you are buying call, when you are buying put. तो जब भी देखिएगा मार्केट रेजिस्टेंस पे जा रहा है, देखिएगा जब भी मार्केट रेजिस्टेंस पे जा रहा है और उसके साथ अगर वॉल्यूम कम होना शुरू हो जाते हैं तो इसका मतलब समझ लीजिए प्रॉफिट बुकिंग आने वाली है। फिर से समझिएगा इस बात को कि जब भी देखिएगा मार्केट क्या है, रेजिस्टेंस पे आ रहा है आपका, निफ्टी बैंक हो, निफ्टी हो, कहीं पे कुछ हो, अगर रेजिस्टेंस पे आ रहा है इसके बाद आपको अगर यहाँ पे वॉल्यूम डाउन होते हुए अब रेड कैंडल ज़्यादा बनते हुए देखने को मिल रही है, इसका मतलब है लोग अपना प्रॉफिट बुक करना शुरू कर चुके हैं। It is a right time to buy put. समझ रहे हैं आप कि ये सही समय है कि आप पुट से स्कैल्प कर दो। स्कैल्प बहुत इंपॉर्टेंट होता है, 10 से 15 20 पॉइंट लेके निकल लो, 10 से 15 पॉइंट पे भी स्कैल्प बहुत अच्छा माना जाता है। तो आप देख सकते हैं। फिर क्या होता है कि अगर मार्केट लगातार गिर रहा है, ये देखिएगा गिर रहा था, लगातार गिर रहा था, वॉल्यूम ना के बराबर थे, वॉल्यूम थे ही नहीं, तो जब मार्केट लगातार गिर रहा होता है तब आपको देखना है, या फिर देखिएगा मार्केट यहाँ पे गिर रहा था, तो जब आपने देखा कि यहाँ पे एक अच्छा ग्रीन कैंडल बना, तो इसका मतलब है कि बायर अब यहाँ पे मार्केट को रोकना चाहते हैं और तब आपको वहां पे कॉल साइड में जाना है, जिससे आपको एक सिंपल सेटअप से, केवल सिंपल सेटअप से बहुत सारा ज्ञान हो जाएगा। अब सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये जो वॉल्यूम का आपको देखिएगा चार्ट यूटिलाइज करना है, ये वॉल्यूम का चार्ट आपको यूटिलाइज करना है केवल रेजिस्टेंस पे और सपोर्ट पे। जब आपको लगता है सपोर्ट पे मार्केट आ गया है तो मेरा राइट एंट्री कहां पे होगा, तब वॉल्यूम को देखिए कॉल के लिए, और जब रेजिस्टेंस पे आ गया तो मेरी राइट एंट्री क्या होगी, तब पुट को देखिए वॉल्यूम के बेसिस पे। अगर देखिएगा वॉल्यूम कम होने लगे राइजिंग मार्केट के साथ, तो इसका मतलब प्रॉफिट बुकिंग आने वाली है, तो आपको पुट पे वर्क करना है। अगर देखिएगा फॉलिंग मार्केट पे देखिएगा राइजिंग वॉल्यूम आ जाए तो आप समझ लीजिएगा फिर आपको कॉल पे स्कैल्प कर सकते। स्कैल्पिंग की बात कर रहा हूं, स्कैल्पिंग 1 2 मिनट 3 मिनट 5 मिनट में हो जाती है। मैं स्कैल्पिंग की बात कर रहा हूं, नथिंग एल्स। इसको टाइम फ्रेम बढ़ा के इसको दिन भर बैठ के नहीं किया, केवल 1 से 3 मिनट में आपको काम बनाना है इसमें, 10 पॉइंट 12 पॉइंट 15 पॉइंट बस, अगर आप स्कैल्पर है तो। समझ में आ रही बात? वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.